बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे हिंदी साहित्य के बारे में, जो कि खास करके ba 1st semester के छात्र छात्राओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आपको बता दूं, इस वीडियो के माध्यम से चाहे आपकी परीक्षा सब्जेक्टिव हो रही है, चाहे आपकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव होने वाली है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। मतलब कि चाहे MCQs बेस्ड आपकी परीक्षा होगी OMR pattern पर, और चाहे आपका एक प्रकार से जो कॉपी आपको मिलती है लिखने के लिए, जैसे अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे, तो सभी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग छोटे-छोटे क्वेश्चन आंसर जो होंगे उसके माध्यम से बहुत सारे कवियों के बारे में चर्चा करने वाले हैं, जैसे कि आपके पाठ्यक्रम में जो संकलित हैं, खास करके जो आदिकालीन हिंदी साहित्य के कवि हैं, जैसे विद्यापति, गोरखनाथ और अमीर खुसरो आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं, तो इनसे बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर। इसके अलावा कबीरदास, जायसी, सूरदास और तुलसीदास से बनने वाले बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझेंगे। इसके अलावा केशवदास, बिहारी लाल और घनानंद, तो ये चारों भक्ति काल के हैं, जायसी, कबीर, सूरदास और तुलसीदास। विद्यापति, गोरखनाथ, अमीर खुसरो आदि काल के हैं और केशवदास, बिहारी लाल और घनानंद ये रीति काल के हैं। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, आपका पाठ्यक्रम भी बड़ा ज़बरदस्त बनाया गया है। देखिए, विद्यापति जो हैं मैथिल कोकिल कहे जाते हैं और मैथिली में भी लिखते हैं, संस्कृत में भी रचनाएं करते हैं, इसके अलावा हिंदी में भी लिखते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को, मतलब हिंदी में मैथिल हिंदी का कुछ मिला जुला रूप। इसके अलावा आप देखिएगा गोरखनाथ की अगर बात की है तो गोरखनाथ की रचनाओं को आप देखते हैं। इसके अलावा नाथ संप्रदाय से रिलेटेड हैं। ठीक है, अमीर खुसरो की अगर बात करें तो अमीर खुसरो को आप सभी को पता होगा खड़ी बोली के एक प्रकार से जनक माने जाते हैं और खड़ी बोली को आगे बढ़ाने का श्रेय इन्हीं को जाता है। शुरुआत में खड़ी बोली का प्रयोग यही करते हैं। इसके बाद में इनको तूती हिंद भी कहा जाता है। तबला, तबला, सितार, इन सभी की खोज भी करी अमीर खुसरो ने, संगीतकार भी रहे। क्लियर, ये बात ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा कबीरदास की बात की तो निर्गुण ब्रह्म शाखा जो रही है, निर्गुण धारा की जो शाखा रही भक्ति की, निर्गुण शाखा, उसके प्रवर्तक हैं कबीरदास, उसमें ज्ञानासरी शाखा के प्रवर्तक हैं। जायसी की बात करें तो ये प्रेमासरी के बड़े प्रमुख कवि रहे हैं। ठीक है, और ये खास करके आपको बता दूं कि निर्गुण ब्रह्म से ही रिलेशन रखते हैं, ये भी सूफी संत हैं। इसके अलावा सूरदास की बात की है तो ये सगुण भक्ति धारा से रिलेटेड हैं, पुष्टि मार्ग संप्रदाय से रिलेटेड हैं, शुद्धाद्वैतवाद से एक प्रकार से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा आपको बता दूं कि ये वल्लभाचार्य के शिष्य होते हैं, कृष्ण भक्ति परंपरा से रिलेटेड हैं। तुलसीदास जी की बात की है तो राम भक्ति शाखा से रिलेटेड है। ठीक है, भक्ति काल परंपरा में है, सगुण भक्ति की बात करते हैं। खास करके तुलसीदास तो समन्वय के कवि हैं, समन्वय की विराट चेष्टा इनमें है, हालांकि सगुण भक्ति शाखा में आते हैं। इसके अलावा केशवदास की अगर बात करें तो केशवदास जो हैं वो खास करके आचार्य केशवदास हैं। ठीक है, और आपको बता दूं कि ये जैसे संस्कृत के काव्य शास्त्री रहे हैं, वो रस, छंद, अलंकार इन चीज़ों पर फोकस करते हैं। ठीक इसी प्रकार से आचार्य केशवदास भी फोकस करते हैं। बिहारी लाल तो आचार्य केशव, देखिए रीति काल में तीन खंड हैं, एक रीतिबद्ध, एक रीति मुक्त और एक रीति सिद्ध। तो रीतिबद्ध के हैं केशवदास, रीति सिद्ध के हैं बिहारी लाल और रीतिबद्ध मतलब रीति मुक्त के हैं घनानंद। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा।
तो इस प्रकार से आपका सिलेबस है कि जितने महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कवि हैं वो ही आपके पाठ्यक्रम में संकलित हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। तो अब हम सबसे पहले चर्चा करेंगे विद्यापति, यानी शुरुआत हम करेंगे विद्यापति से। विद्यापति के बारे में जो भी प्रश्न होंगे, उनके जीवन से रिलेटेड, उनकी रचनाओं से रिलेटेड, उनके साहित्यिक जीवन से रिलेटेड, वो सारे के सारे यहाँ पर प्रश्नों को हम समझने का प्रयास करेंगे। तो एक प्रकार से एक क्विक रिवीजन होगा आप सभी का, ताकि परीक्षा के अंत समय में या अभी से अगर आप इसको दो तीन बार देख लेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा और कवियों के बारे में एक आपके मन में पूर्वाग्रह या धारणा बन जाएगी कि भाई हम क्या चीज़ें मतलब हमको आगे चल करके पढ़ना है, या इन कवियों के मतलब ये कवि कैसे थे, इनकी कौन कौन सी रचनाएँ हैं, कब जन्म हुआ, कब मृत्यु हुई, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर जानने का प्रयास करेंगे। देखिए, सबसे पहली बात तो मैथिल कोकिल इनको कहा जाता है। प्रश्न क्या पूछा गया, सबसे पहला प्रश्न आप देखिएगा, विद्यापति का जन्म कहाँ पर हुआ था, फटाफट से आप बताएंगे। BA 1st Semester के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, यानी कि जो अभी अभी एडमिशन आपने लिया है उन सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। आपको बता दूं कि एक चीज़ अभी मैं चर्चा करूंगा, बीच में आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। कोर्स को लेकर के एक इन्फॉर्मेशन है, ba का course Hindi sahitya 1st Semester का कोर्स लॉन्च किया गया है और उसकी प्राइस मात्र हंड्रेड रुपीज़ है। तो उसका इन्फॉर्मेशन अभी मैं दे दूंगा बीच में, तो आप सभी को जिनको कोर्स लेना है वो लोग एक प्रकार से ले सकते हैं कोर्स। उसमें PDF notes, chapter wise videos, ये सब बहुत सारी आपको मिलेंगी। जितने भी आपके पाठ्यक्रम में खास करके कविताएं संकलित हैं उन सभी कविताओं की व्याख्या आपको मिल जाएगी, वीडियोज़ फॉर्म में हमारे पास उपलब्ध है, ठीक है। इसके अलावा पीडीएफ notes आपको मिल जाएंगे। जैसे ये वीडियो हो रही है इसकी भी पीडीएफ notes अगर आपको चाहिए तो उसी कोर्स लेंगे तो उसी कोर्स में आपको इसकी भी पीडीएफ notes मिल जाएगी। हिंदी साहित्य के इतिहास की पीडीएफ notes मिल जाएगी और भी चीज़ों कुछ हमारे द्वारा लिखे गए नोट्स हैं वो भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और इसके अलावा ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के नोट्स आपको मिल जाएंगे। मतलब सारी चीज़ें आपको मिलती रहेंगी अगर आप ग्रुप से जुड़ेंगे तो। उसके लिए आपको करना क्या है, हमारा नंबर है इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ। चलिए मैं पूरी इन्फॉर्मेशन ही दे दे रहा हूँ। इस पर आपको सबसे पहले करना क्या है, एसएमएस करना है व्हाट्सएप पर। व्हाट्सएप पर एसएमएस कर दीजिएगा कि सर जी हम ba 1st semester में हैं, हिंदी साहित्य का हमको कोर्स चाहिए। जैसे ही आप एसएमएस करेंगे आपके पास एक कोड सेंड किया जाएगा, क्यूआर कोड। उसी पर मात्र आपको सौ रुपये पे करके, आप चाहे आप गूगल पे करें, फ़ोन पे करें, जो भी यूपीआई माध्यम होगा आप करिएगा, और उसका स्क्रीनशॉट लेकर के आप हमारे पास सेंड कर दीजिएगा। और जैसे ही स्क्रीनशॉट आप सेंड करेंगे आपको एक ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो गर्ल्स ग्रुप बॉयज़ ग्रुप अलग अलग है तो उसको आपको ऐड कर दिया जाएगा उसमें, ठीक है, और ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। उससे पहले आपको वीडियोस की जो प्लेलिस्ट की लिंक है, खास करके जो प्राइवेट प्लेलिस्ट है उसकी आपको केवल आपको ही वो मिलेगी, ठीक है। यूट्यूब पर वो सभी को नहीं अवेलेबल होती है, वो केवल जो कोर्स लेते हैं उन्हीं को अवेलेबल होती है। बाकी वीडियोज़ और भी अवेलेबल है तो आप उनको देख सकते हैं। बाकी मात्र सौ रुपये में आप लोगों की बहुत ही रिक्वेस्ट पर ये किया गया है। बाकी मैं फ्री में ही पढ़ाने के लिए तत्पर रहता हूँ हमेशा, लेकिन आप लोगों ने कहा कि सर जी जब मैं कुछ पैसे पे कर देता हूँ तो अच्छे तरीके से थोड़ा पढ़ने में मन भी लगता है और मैं पूरे क्लासेस को पढ़ता हूँ। ऐसे मैं देखता हूँ कि पढ़ने में बहुत सारे बच्चों का मन भी नहीं लगता है, तो जब आप कुछ पे करेंगे तो आप ऑटोमेटिक आपके जो आंतरिक जो धारणा है मन मस्तिष्क की, वो एक प्रकार से कहीं ना कहीं पढ़ने के लिए आपको मजबूर करेगी, तत्पर करेगी और आप पढ़ेंगे। तो मात्र सौ रुपये का कोर्स है जिसमें आपको पीडीएफ notes, वीडियो लेक्चर्स और इसके अलावा जो है मॉडल पेपर्स की लाइव क्लासेस भी आपको मिलेंगी परीक्षा के आने वाले समय में। इसके अलावा objective model paper, लिखित मॉडल पेपर भी मिलेंगे, विभिन्न विश्वविद्यालयों के question paper आपको वहाँ पर मिलेंगे। तो बहुत विधिवत तरीके से तैयारी होने वाली है। तो आप सभी को जिनको लेना है आप फटाफट से ले सकते हैं, तुरंत एसएमएस करें व्हाट्सएप पर बहुत जल्दी, ठीक है। तो पीडीएफ notes, अच्छा इसके अलावा एक फ़ायदा और आपका होगा, मान लेते हैं आपका हिंदी सब्जेक्ट के अलावा मान लेते हैं सोशियोलॉजी भी आपका विषय है, ठीक है, सोशियोलॉजी भी है आपका, पॉलिटिकल साइंस भी है, या एक प्रकार से आपका जियोग्राफी है, या आपका इकोनॉमिक्स है, ठीक है, या एक प्रकार से आपका होम साइंस है। तो इसी प्रकार जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं सभी के जितने भी जो है वीडियो लेक्चर होते हैं उनके पीडीएफ notes जो बनेंगे वो आपके पास सेंड कर दिए जाएंगे उसी ग्रुप में। तो आपका और भी जो सब्जेक्ट होगा वो भी तैयार होता रहेगा साथ साथ में। तो एक बड़ा, एक प्रकार से बहुत बड़ी उपलब्धि आपको मिलेगी, बहुत बड़ी चीज़ें आपको जानने को मिलेगी। तो अगर आप में से जो छात्र छात्राएँ लेना चाहते हैं तुरंत एसएमएस करें व्हाट्सएप पे। चलिए पहला प्रश्न है, विद्यापति जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो विद्यापति का जन्म हुआ था बिहार प्रांत के दरभंगा जिले के बेनीपट्टी थाने के एक बिसफी नामक ग्राम है या बिस्पी नामक ग्राम है, उसी ग्राम में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। ये बात ध्यान, बेनीपट्टी थाना है और उस थाने के अंतर्गत एक गांव पड़ता है बिसफी या बिस्पी, उसी गांव में इनका जन्म हुआ था। और यह गांव जो है वो मिथिला के महाराज शिव सिंह ने अपने राज्याभिषेक के अवसर पर विद्यापति को अभिनव जयदेव की उपाधि सहित उदाहरण मतलब उपहार स्वरूप इनको भेंट किया था, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे। दूसरा प्रश्न है, बिसफी गांव विद्यापति को किसने दिया था? तो बिसफी गांव मिथिला के महाराजा थे शिव सिंह, उन्होंने राज्याभिषेक के अवसर पर विद्यापति को अभिनव जयदेव की उपाधि से विभूषित भी किया था। तो आपसे एक प्रश्न ऑब्जेक्टिव में बनता है, अभिनव जयदेव किसको कहा जाता है? तो विद्यापति को कहा जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो और इनको जो बिसफी गांव है किसको दान में मतलब किसको दिया था उपहार के रूप में, किसने दिया था? तो शिव सिंह ने दिया था। ये कहाँ के राजा थे? मिथिला के राजा थे। तो इनको उपाधि सहित उपहार में दिया था, उपाधि भी दी थी, अभिनव जयदेव की उपाधि दी, और इसके अलावा इनको उपहार में पूरा का पूरा गांव बिस्फी गांव जो है इनको दे दिया था। ये बात ध्यान रखिएगा, ओके, समझ रहे हैं। और आपको बता दूं विद्यापति के पिताजी का नाम था गणपति ठाकुर, वो संस्कृत के बहुत ही बड़े विद्वान थे और उनका नाम था संत जयदत्त, ठीक है। वो अच्छा संत जयदत्त, संत जयदत्त के पुत्र थे इनके पिता गणपति ठाकुर, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है तीसरा नंबर प्रश्न है, विद्यापति का जन्म किस वंश में हुआ था? तो विद्यापति जी का जन्म हुआ था किस वंश में भैया? मैथिली ब्राह्मण वंश में हुआ था। देखिए ब्राह्मण जो है, ब्राह्मणों में कई कैटेगरी, जैसे एक होते हैं मैथिल ब्राह्मण। मैथिल ब्राह्मण जैसे जो झा वगैरह लिखते हैं बिहार में, ठीक है, अभी एक झा करके हैं, कुछ बयान दे दिए हैं वो ओम प्रकाश वाल्मीकि जो दलित विमर्श के कवि मतलब लेखक हैं हिंदी में, खास करके दलित विमर्श के लेखक माने जाते हैं, साहित्यकार हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि।
तो उन्होंने कुछ लिखा था ठाकुर के कुआं पर शीर्षक से एक कविता लिखी है कि उनका ठाकुर का कुआं, ठाकुर का खेत, इस प्रकार से लिखा हुआ है और उसको मनोज झा ने बोला है। तो उस पर एक प्रकार से चूँकि राजनीतिकरण, अच्छा राजनीति में जब तक जातिवाद और ये धर्मवाद या संप्रदायवाद नहीं झोंकते हैं ये लोग, तब तक राजनीति में इन लोगों को मज़ा कहाँ आती है। मतलब वोट बैंक तैयार करना है, कुछ ये बोलेंगे अनाप शनाप, धर्म के बारे में बोलेंगे, जाति धर्म मतलब जाति के बारे में, मतलब ऐसे ऐसे बोल करके आपस में एक दूसरे गुट को बनाएंगे, एक गुट एक प्रकार से तैयार करते ताकि उनका एक प्रकार से वर्चस्व जमा रहे और उनकी राजनीतिक रोटियाँ चलती रहें। क्योंकि जिस जाति के खिलाफ बोलेंगे वो जाति के लोग विरोध करेंगे तो भी आपको हाईलाइट होना है, और जिस जाति के समर्थन में बोलेंगे, ठीक है, और समर्थन में बोले या ना बोले, लेकिन क्या होता है कि वो लगेगा लोगों को कि भाई ये ब्राह्मण है तो ब्राह्मणवाद ही बोल रहा है, उसको लगेगा वो ठाकुर है तो ठाकुरवादी हैं। तो इस प्रकार से किसी को लगेगा कि भाई ये मुसलमान है तो मुस्लिमों के लिए बोलेगा, ये हिंदू है तो हिंदू के लिए बोलेगा, ठीक है, ये एक प्रकार से फला संप्रदाय का है तो फला संप्रदाय के बारे में बोलेगा, ईसाई है तो ईसाई के बारे में बोलेगा। तो ये सब चीज़ें जो है राजनीतिकरण हो गया है, चाहे जाति की बात की जाए चाहे धर्म की बात की जाए। तो इस तरीके से ब्राह्मण में कई कैटेगरी होती हैं। तो एक होता है मैथिल ब्राह्मण, ठीक है, जो बिहार वगैरह में प्रायः मिलते हैं आपको। इसके अलावा अगर आप देखेंगे दूसरे ब्राह्मण होते हैं का जो है कान्यकुब्ज ब्राह्मण, ठीक है। कान्यकुब्ज ब्राह्मण जो होते हैं कानपुर उन्नाव या इधर उधर मिलते हैं, मतलब आप थोड़ा सा उधर जिधर जाइएगा कानपुर उन्नाव या इस साइड में आपको कान्यकुब्ज ब्राह्मण मिलेंगे। एक होते हैं सरयूपारी ब्राह्मण। सरयूपारी ब्राह्मण की बात की है तो जैसे गोंडा, फैज़ाबाद, बस्ती, बहराइच, यहाँ सब आपको सरयूपारी ब्राह्मण, सरयू नदी के इस पार वाले ब्राह्मण जो होते हैं सरयूपारी, और सरयू नदी के उस पार आप देखते हैं तो वो कान्यकुब्ज ब्राह्मण कुछ होते हैं। सरयूपारी ब्राह्मण में खास कर शुक्ला, मिश्रा ये सब आते हैं, ठीक है। तो सरयूपारी ब्राह्मण, अच्छा सरयूपारी ब्राह्मण में आप देखते हैं तीन और तेरह चलता है। कान्यकुब्ज ब्राह्मणों में आपको बता दूं कि जैसे कि जो बिसवा होता है, कितने बिसवा के ब्राह्मण हो, इस प्रकार चलता है। तो ये सब ब्राह्मणों में भी कई कैटेगरी होती है। तो उसी में से विद्यापति जी जो थे वो मैथिली ब्राह्मण हुआ करते थे, मतलब मैथिली ब्राह्मण में इनका जन्म हुआ था। अगला प्रश्न, विद्यापति के पिता का क्या नाम था? तो इनके इनके पिताजी का नाम था गणपति ठाकुर। अब ये ठाकुर इनकी उपाधि ही है, तो गणपति ठाकुर इनके पिताजी का नाम था। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, राम वृक्ष बेनीपुरी के अनुसार विद्यापति का जन्म कहाँ, मतलब कब हुआ था, बताएं। तो राम वृक्ष बेनीपुरी एक प्रकार से एक लेखक हैं, साहित्यकार हैं हिंदी साहित्य के। तो राम वृक्ष बेनीपुरी कहते हैं कि विद्यापति का जन्म हुआ था तेरह सौ पचास ईस्वी में, ठीक है। तो ये सब प्रश्न भी आपसे ऑब्जेक्टिव में बन सकते हैं और लिखित में भी अगर आपसे पूछेगा तो आप अति लघु उत्तरीय में पूछ सकता है, तो आप आसानी से दे पाएंगे उत्तर। अगला प्रश्न, विद्यापति की उपाधियों का उल्लेख कीजिए। देखिए विद्यापति को सबसे पहली बात तो अभिनव जयदेव की उपाधि मिली थी, किसने दिया था? तो जिसने इनको बिसफी ग्राम दान में दिया था, महाराज शिव सिंह जो कि मिथिला के राजा थे। कवि शेखर की उपाधि भी इनको मिली है विद्यापति को। खेलन कवि भी इनको कहा जाता है, मैथिली कोकिल भी इनको कहा जाता है विद्यापति को, कवि कंठहार भी इनको कहा जाता है। तो विद्यापति की ये कई सारी उपाधियां हैं जो कि विद्यापति को मिली हुई हैं, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो कौन कौन सी उपाधियां? अभिनव जयदेव, कवि शेखर, खेलन कवि, मैथिली कोकिल और कवि कंठहार, ध्यान रखेंगे, ऐसे प्रश्न पूछ सकते हैं आपसे। सातवां क्वेश्चन आप देखेंगे, विद्यापति की सेवा करने वाले भगवान शिव ने किस मतलब भगवान शिव ने किस नाम से नौकर रूप में सेवा की थी? उगना नाम से, ठीक है। विद्यापति की सेवा करने वाले भगवान शिव ने किस नाम से नौकर रूप में सेवा की थी? तो उगना नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, विद्यापति ने अवहट्ट भाषा में किन रचनाओं की सृष्टि करी है? तो विद्यापति की बात की जाए तो विद्यापति, अच्छा विद्यापति की अगर बात की जाए तो इनको लेकर के बड़ा, इनके जन्म और देहावसान को लेकर के विद्वानों में बड़ा मतभेद रहा है। शुरुआत से ही आप देखते हैं राम वृक्ष बेरी जरूर इनका जन्म तेरह सौ पचास ईस्वी बताते हैं, लेकिन हरिप्रसाद शास्त्री जी इनका जन्म तेरह सौ सत्तावन ईस्वी बताते हैं, नर नगेंद्र नाथ गुप्त जी तेरह सौ अट्ठावन ईस्वी बताते हैं, बाबूराम सक्सेना जी तेरह सौ सत्तावन ईस्वी मतलब बताते हैं, ठीक है। तेरह सौ सत्तावन ईस्वी से तेरह सौ उनसठ ईस्वी के बीच में इनका जन्म हुआ। इसी प्रकार से श्री रामनाथ मिश्रा, श्री सुनंदन ठाकुर, डॉक्टर सुभद्र झा और डॉक्टर जयकांत मिश्रा, ये सब तेरह सौ साठ ईस्वी स्वीकार करते हैं। और इसके अलावा डॉक्टर उमेश मिश्रा दो सौ इकतालीस लक्ष्मण संवत अर्थात तेरह सौ इकसठ ईस्वी स्वीकार करते हैं। तो इस प्रकार से कई सारी चीज़ें इनके संदर्भ में कही जाती हैं। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे देखिए प्रश्न क्या है, अवहट्ट भाषा में इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं? देखिए कीर्तिलता, कीर्ति पताका, ये दो रचनाएं जो हैं ये अवहट्ट भाषा में इन्होंने लिखी हैं, जो कि खास करके हिंदी के सब मतलब नज़दीक है और हिंदी में पढ़ा भी जाता है कीर्तिलता और कीर्ति पताका को अवहट्ट मतलब मतलब अपभ्रंश या अवहट्ट में। अगला प्रश्न आप देखेंगे, विद्यापति पदावली की भाषा क्या है? मैथिली भाषा में लिखी है विद्यापति पदावली, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, विद्यापति की संस्कृत रचनाओं के नाम लिखिए। देखिए विद्यापति ने संस्कृत में कई सारी रचनाएं लिखी हैं, जैसे कि जो है भू परिक्रमा, पुरुष परीक्षा, लिखनावली, विभाग सार, वर्षकृत्य, गयापत्तलक, शैव सर्वस्वासार, प्रमाणभूत, पुराण संग्रह, गंगा वाक्यावली, दान वाक्यावली और दुर्गा भक्ति तरंगणी, ये सब संस्कृत की रचनाएं जो कि विद्यापति के द्वारा लिखी गई हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन आप देखेंगे, विद्यापति के गुरु का क्या नाम था? तो विद्यापति के गुरु का नाम क्या था? पंडित हरि मिश्र इनके गुरु जी का नाम था, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला क्वेश्चन है, विद्यापति ने अपनी कृति या अपनी किस कृति को या अपनी कृति किस कृति में अपने को खेलन कवि कहा है? तो खेलन कवि इनको कहा भी जाता है। कीर्तिलता में विद्यापति ने अपने आप को खेलन कवि कहा है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, नागरी मतलब नचारी का संबंध किससे है? नचारी का संबंध भी विद्यापति से ही है। अगला क्वेश्चन चौदह number, doctor Grierson, doctor George Grierson Hindi साहित्य के इतिहास भी लिखा इन्होंने फ्रेंच भाषा में। तो डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन ने विद्यापति को भक्त कवि माना है या श्रृंगार कवि माना है? बताएं फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, बताइएगा भाई फटाफट से आप बताने का प्रयास करें। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा? डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन की अगर बात की जाए तो डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन जो है इस मतलब बताएं क्या बोलते हैं, डॉक्टर जॉर्ज ग्रियर्सन क्या बताते हैं भाई?
अच्छा, फ्रेंच भाषा की बात मैंने करी थी, तो वो गार्सा दतासी सबसे पहले इतिहासकार हिंदी साहित्य के, उन्होंने लिखा था इस्तवार दला लिटरेचर एंदोए ए हिंदुस्तानी, वो साहित्यिक ग्रंथ है, हिंदी साहित्य का सबसे पहला जो है इतिहास ग्रंथ माना जाता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और जो, अ, जो है अब्राहम ग्रियर्सन ने लिखा है, 1888 में लिखा है, और आपको बता दूं उनके लिटरेचर का नाम है हिंदी साहित्य का जो इतिहास लिखा उन्होंने, वो modern vernacular literature of northern Hindustan, अंग्रेजी में ये आप मान सकते हैं अंग्रेजी भाषा में लिखा गया, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ा जाए तो प्रश्न क्या है, डॉक्टर ग्रियर्सन ने विद्यापति को भक्त कवि माना है या श्रृंगार कवि? तो वो भक्त कवि मानते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, पंद्रहवां नंबर प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर बाबूराम सक्सेना, डॉक्टर आनंद प्रकाश दीक्षित और डॉक्टर राम कुमार वर्मा विद्यापति को भक्त कवि मानते हैं या श्रृंगार कवि? तो ये सभी लोग श्रृंगार कवि विद्यापति को मानते हैं, ठीक है। विद्यापति एक प्रकार से मूलतः श्रृंगार कवि ही माने जा सकते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सोलहवां नंबर प्रश्न है, फटाफट से आप देखने का प्रयास करेंगे। देखिएगा भाई प्रश्न क्या है, सोलहवां नंबर है, विद्यापति पदावली पर किस ग्रंथ का प्रभाव है? तो विद्यापति की पदावली पर जयदेव के गीत गोविंद का प्रभाव है। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, विद्यापति ने पदावली में नारी अंगों में सर्वाधिक वर्णन किस अंग का किया है? तो पयोधरों का ज़्यादा वर्णन किया है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न अठारह नंबर, पदावली में मुख्यतः किस रस का समावेश है? तो विद्यापति की पदावली में वियोग श्रृंगार का उल्लेख बहुत ज़्यादा है। ओके, आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, विद्यापति पदावली की पहली पंक्ति क्या है? तो पहली पंक्ति है विद्यापति पदावली की, नंदक नंदक कदम्बक तरवर धीरे धीरे मुरली बजाए। ठीक है, नंदक नंदक मतलब नंदक नंदक कदम्बक तरवर धीरे धीरे मुरली बजाओ, मतलब एक प्रकार से यहाँ पर जो है नंद का जो मतलब कि नंद के पुत्र हैं भगवान श्री कृष्ण, वो कदम्ब के तरवर के नीचे मतलब पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं और धीरे धीरे मुरली बजाने की बात यहाँ पर हो रही है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, बीसवां नंबर प्रश्न है, देसिल बैना सब जन मिठ्ठा, यह मान्यता किसकी है? तो यह मान्यता जो है विद्यापति की पंक्ति है, विद्यापति की रचना कीर्ति पताका में लिखी गई है, देसिल बैना सब जन मिठ्ठा। अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, बालचंद बिज्जावई भाषा, यह गर्भोक्ति किसने की है? तो विद्यापति ने ही कहा था बालचंद बिज्जावई भाषा। ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें आप, आपके पाठ्यक्रम में विद्यापति की राधा की वंदना संकलित है, जैसे आप उसमें पढ़ते हैं विद्यापति पदावली से ही है राधा की वंदना की श्री कृष्ण प्रेम और राधा प्रेम। तो राधा की वंदना में आप पढ़ते हैं कि देख देख राधा रूप अपार, अपूरब के बिही आन मिलाओल खिति तल लावनिसार। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसकी सभी की व्याख्या मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो देख लीजिएगा, वीडियो पड़ा हुआ है चैनल पर, तो आप उसको देख लेंगे। ठीक है, विस्तार से मैंने उसमें बताया है और जब आप कोर्स लेंगे तो उसमें पूरी व्याख्या आपको मिल जाएगी। ठीक है, आगे देखिएगा।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, गोरखनाथ से रिलेटेड है। गोरखनाथ की अगर बात की जाए तो नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक रहे गोरखनाथ, ओके, और इनका समय जो है आठवीं से मतलब कि 800 से 900 के बीच में माना जाता है। विद्वानों में भी मतभेद है, खास करके राहुल संकृत्यायन जो है इनका समय विक्रम संवत की 10वीं शताब्दी बताते हैं, ठीक है, यानी कि 800 से 900 ईस्वी के बीच। प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न है, गोरखनाथ किसके शिष्य थे? तो गोरखनाथ जो है ये मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य थे। किसके शिष्य थे भाई? मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य थे। अगला प्रश्न है, गोरखनाथ जी का जन्म ग्यारहवीं शताब्दी में कौन मानता है? तो पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल और डॉक्टर राम कुमार वर्मा मानते हैं। पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल की अगर बात की जाए तो इन्होंने गोरखबानी का संपादन किया है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। जो रचना आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, खास करके जो शब्दी आप पढ़ते हैं और पद जो राग रामश्री है, ये सब जो है किसके उसमें संकलित है? तो गोरखबानी एक पुस्तक है, उसका संपादन किया है पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने ही संपादन किया है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, गोरखनाथ की अगर बात की जाए तो गोरखनाथ जो हैं वो जो है खास करके आदिनाथ, मत्स्येंद्रनाथ, गोरक्षनाथ और इन्हीं सभी की परंपरा में रहे हैं। चूँकि ये खास करके नाथ संप्रदाय से रिलेशन रखते हैं। चौरासी संतों में भी इनकी संख्या मानी गई है, नवनाथों में भी मानी गई है। तो नवनाथ और नवनाथों में कौन कौन थे? जैसे नागार्जुन हो गए, ठीक है, और जड़ भरत हैं, हरिश्चंद्र हैं, सत्यनाथ हैं, भीमनाथ, गोरखनाथ, चरपटनाथ और जालंधरनाथ और मलयार्जुन, ये नौ नाथ हैं, ठीक है। और गोरखनाथ जो है वो नाथ पंथ के प्रवर्तक भी माने जाते हैं। नाथ पंथ आगे चल करके और अधिक जब विकसित होता है तो नाथ संप्रदाय के रूप में हमारे समक्ष आता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो उसके प्रवर्तक कौन है? गोरखनाथ ही हैं, ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, कबीर पर आप देखते हैं, कबीर पर नाथ पंथ का गहरा प्रभाव है, यानी गोरखनाथ जो बात कहेंगे वो बात आप देखते हैं कहीं कहीं पर कबीर दास भी कहते हैं। तो कबीर दास और गोरखनाथ के विचारों में आप समानता देख पाएंगे। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है, डॉक्टर बड़थ्वाल ने किस नाम से गोरखनाथ की कविताओं का संकलन प्रकाशित करवाया है? तो गोरखबानी से प्रकाशित करवाया है। अगला प्रश्न आप देखिएगा, गोरखनाथ के गुरु का क्या नाम था? मत्स्येंद्रनाथ उनके गुरु का नाम था। नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक किसको मानते हैं? तो भगवान शंकर को माना जाता है, आदि आदिनाथ को माना जाता है, और आदिनाथ के बाद में आते हैं मत्स्येंद्रनाथ, मत्स्येंद्रनाथ के बाद गोरखनाथ आते हैं। और मूलतः अगर बात किए तो नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक जरूर है वो जो है गोरख, वो एक प्रकार से खास करके नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक भगवान शंकर, लेकिन नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक जो है मुख्य रूप से अगर देखें तो वो गोरखनाथ को बताया जाता है। बहुत सारे विद्वान उसको स्वीकार करते हैं। आदिनाथ का मतलब भगवान शंकर, तो पहले कौन है? आदिनाथ हैं, उसके बाद में कौन आते हैं? मत्स्यनाथ, फिर गोरखनाथ आते हैं, फिर गैनीनाथ आते हैं, फिर निवृत्तिनाथ, फिर ज्ञानेश्वर, ठीक है, ये सब आते हैं एक प्रकार से नाथ परंपरा में, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और आपको बता दूं कि जो नौ नाथों की परंपरा है उसमें सबसे पहले नागार्जुन का नाम आता है, मतलब नागार्जुन, जड़ भरत। अच्छा, नौ नाथों में खास करके इनका नाम सबसे पहले है गोरखनाथ का, ठीक है, उसके बाद में और भी लोगों का है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है, मानव गुरुओं में नाथ पंथ का प्रथम आचार्य कौन माना जाता है? तो मानव गुरुओं में नाथ पंथ का प्रथम आचार्य मत्स्येंद्रनाथ को मानते हैं, और मत्स्येंद्रनाथ गोरखनाथ के शिष्य थे, मतलब कि सॉरी गुरु थे।
अगला प्रश्न है, अधिकांश विचारकों ने नाथ पंथ का प्रथम आचार्य किसको माना है? तो अधिकांश विचारकों ने नाथ पंथ का प्रथम आचार्य गोरखनाथ को माना है, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला प्रश्न है, गोरखनाथ को क्या कहा जाता था? तो गोरछपा कहा जाता था, क्योंकि अपभ्रंश वगैरह की भाषा में आप देखते हैं गोरखा मतलब गोरख अगर नाम है तो गोरछपा, ठीक है, गोरछपा। इसी प्रकार से आप देखते हैं तो मतलब पा लगा करके लास्ट में लगाया जाता है अपभ्रंश भाषा में, आप देखिएगा अधिकतर नाथों वगैरह में। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, गोरखनाथ पंथ के योगियों को क्या कहा जाता है? कनफटा योगी या फिर बारह पंथी योगी। गोरखनाथ पंथ के योगियों को कहा जाता है कनफटा योगी या फिर बारह पंथी योगी, ठीक है। कान में कुंडल भी धारण करते हैं। जैसे योगी बाबा जो है गोरखनाथ परंपरा से, मतलब कि वो नाथ परंपरा से ही नाथ संप्रदाय में दीक्षा लेते हैं, ठीक है। और गोरखनाथ मंदिर भी है, आप अगर जाइएगा तो वहाँ पर जो नाथों की बहुत सारी, बहुत सारे जो नाथ थे, चौरासी नाथों में या फिर नौ नाथों की बात की है, सभी की मूर्तियाँ वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। मैं गया हूँ और मैंने देखा भी है, गोरखपुर में है। अगला प्रश्न है, हठ योग का परिवर्तन किसको लेकर के हुआ? ईश्वर प्राप्ति को लेकर के हुआ, आत्मा परमात्मा के मिलन को लेकर के हठ योग का परिवर्तन किया गया। अगला प्रश्न, ना, नाथ पंथ की प्रतिष्ठा किस कारण से हुई है? हठ योग के कारण ही नाथ पंथ की प्रतिष्ठा हुई है। हठ योग जो है मुख्य रूप से नाथ पंथ का विशेष विशेषता रही है। गोरखनाथ की अगर बात की है तो गोरखनाथ गद्य और पद्य दोनों में रचनाएं लिखते थे और खास करके आप देखिएगा तेरह सौ पचास ईस्वी इनका, इनके रचनाओं का काल माना जाता है मुख्य रूप से, ठीक है। और इनकी कई सारी पुस्तकें भी मिलती हैं, जैसे गोरख गणेश गोष्ठी, महादेव गोरख संवाद, गोरख बोध, दत्त गोरख संवाद, योगेश्वर साखी, नरवई बोध, ठीक है। नरवई मतलब कि नरपति, ठीक है, नरपति शब्द का अपभ्रंश में नरवई कहा जाता है, तो वही नर, नरवई बोध या नरपति बोध, विराट पुराण, गोरख सार, गोरख की बानी, तो इस प्रकार से कई सारी पुस्तकें हैं जो कि गोरखनाथ के द्वारा स्वयं लिखी गई थी, मतलब, और उनके शिष्यों के द्वारा इसकी स्मृतियों के आधार पर लिखी गई थी। तो ये सब पुस्तकें जो है गोरखनाथ के बारे में है, लेकिन ठीक ठीक से अगर देखें तो इन तथ्यों का पता लगाना मुश्किल है, कौन कौन पुस्तकें उनके द्वारा लिखी गई, कौन उनके शिष्यों के द्वारा लिखी गई हैं, इसमें थोड़ा सा मतिभ्रम होता है। कुल मिलाकर के गोरखनाथ जो है वो नाथ संप्रदाय से रिलेटेड हैं और नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक भी माने जाते हैं, ठीक है। सबसे जो है नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक मुख्य रूप से तो आदि आदिनाथ को मानते हैं, और आदिनाथ मतलब भगवान भोलेनाथ, ठीक है। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो की अगर बात करें तो अमीर खुसरो, पहला प्रश्न अमीर खुसरो से बन रहा है कि आपके पाठ्यक्रम में संग्रहित ऐसा कौन सा कवि है जिसे हिंदी साहित्य तथा उर्दू साहित्य के इतिहास में एक साथ प्रतिष्ठा प्राप्त है। तो जो हम अमीर खुसरो को जितना महत्व हिंदी साहित्य में देते हैं उतना ही महत्व हम उर्दू साहित्य में देते हैं। अमीर खुसरो की अगर बात की जाए तो इनका जन्म हुआ था तीन मार्च को बारह सौ तिरपन ईस्वी में, उत्तर प्रदेश का एटा जिला पड़ता है, वहीं पर पटियाली नामक गाँव है, वहीं पर इनका जन्म होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो अमीर खुसरो ही ऐसे हैं जिनको उर्दू साहित्य और हिंदी साहित्य में बराबर का स्थान मिला हुआ है।
दूसरा क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का जन्म कब और कहाँ पर हुआ था? बारह सौ तिरपन ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, तीन मार्च का डेट निकलती है, ठीक है। छः सौ बावन हिजरी संवत में इनका जन्म होता है। उत्तर प्रदेश के एटा जिले के पटियाली नामक गांव स्थान पे इनका जन्म होता है। अगला प्रश्न, अमीर खुसरो के पिता का क्या नाम था? सैफुद्दीन इनके पिता का नाम था। इनका मूल नाम अमीर खुसरो का था अबुल हसन यमीनुद्दीन। तो अबुल हसन यमीनुद्दीन इनके बचपन का नाम था या इनका मूल नाम था। तूतिए हिंद भी अमीर खुसरो को ही कहा जाता है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये सब प्रश्न ऑब्जेक्टिव में लगातार बनते रहते हैं, तो आपका एक प्रकार से रिवीजन क्लास भी है, ठीक है। क्विक रिवीजन आपका हो जा रहा है। लिखित वालों के लिए बहुत जानकारी मिल रही है इस वीडियो के माध्यम से, ऑब्जेक्टिव वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न तैयार हो रहे हैं। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो के पिता की मृत्यु के समय अमीर खुसरो की उम्र कितनी थी? बताएं फटाफट से, सभी लोग बताने का प्रयास करेंगे। मात्र सा, सात साल के थे अमीर खुसरो जब इनके पिताजी का देहांत हो गया था, इनके पिताजी की मृत्यु हो गई थी, ये बात ध्यान रखिएगा। आपको बता दूं, ये हजरत निजामुद्दीन औलिया से दीक्षा ग्रहण करते हैं और बाकायदे उनके मुरीद यानी शिष्य बन जाते हैं और अपने पीर यानी गुरु को पीर कहा जाता है उर्दू में। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के प्रति खुसरो के मन में बड़ा सम्मान भाव हुआ करता था, ठीक है। और ये गुरु को लेकर के बहुत बड़ी सारी बातें भी लिखते हैं। जब इनके गुरु जो है, जो है उनका देहांत हो जाता है तो एक दोहा लिखते हैं, गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेश। और गुरु के मृत्यु के छः महीने के भीतर ही अमीर खुसरो भी मर जाते हैं, उनका भी देहांत हो जाता है, ठीक है। तेईस अक्टूबर मतलब कि तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है, बारह सौ तिरपन में जन्म होता है, अक्टूबर महीने में इनका देहांत हो जाता है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखिए अगला प्रश्न है, खुसरो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? खुसरो का अर्थ होता है सम्राट या बादशाह। अगला क्वेश्चन आप देखें, खुसरो को आमिर की उपाधि किसने प्राप्त की थी? यानी जिनको खुसरो को अमीर खुसरो किसने कहा या अमीर की उपाधि इनको जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा मिली थी, ध्यान रखेंगे इस बात को। नौ नंबर प्रश्न आप देखें, नौवां नंबर प्रश्न है, अमीर खुसरो के नाना का क्या नाम था? तो इनके नाना का नाम था इमादुल मुल्क। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो के दीक्षा गुरु का क्या नाम था? हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया इनके दीक्षा गुरु का नाम था, ठीक है। अमीर खुसरो की गुरु परंपरा में आदि गुरु का श्रेय किसे प्राप्त है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को आदि गुरु होने का दर्जा प्राप्त है, ठीक है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न, बारहवां नंबर प्रश्न देखेंगे, अमीर खुसरो ने अपने गुरु के उपदेशों का संकलन किस नाम से किया है? तो अफजल उन फवाइद के नाम से अपने गुरु के उपदेशों का संकलन उन्होंने किया है अमीर खुसरो ने। अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो ने अपने गुरु के उपदेशों के संकलन अफजल उल फवाइद को जब गुरु को भेंट किया तो उनके गुरु ने उनको आशीर्वाद स्वरूप में क्या दिया था? तो एक लबादा और एक चार कोने की टोपी भी उनको, मतलब कि टो, टोपी इनको दी थी गुरु जी ने भेंट में अमीर खुसरो को। अगला प्रश्न आप देखिएगा, प्रश्न है, अपने गुरु हज़रत निज़ामुद्दीन की मृत्यु पर अमीर खुसरो ने कौन सा दोहा गाया था? तो गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने सांझ भई चहुदेश, ठीक है, ये जो है या रैन भई चहुदेश, ये दोहा एक प्रकार से आपके पाठ्यक्रम में भी संकलित है, आपको व्याख्या भी करनी है। इसके अलावा कव्वाली भी आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। छापा तिलक तजदीन ही रे तो से नैना मिला के, प्रेम बटी का मदबा पिला के, मतवारी कर दीन ही रेत मोसे नैना मिला के, खुसरो निजाम पे बलि बलि जइए, मोहे सुहागन कीन ही रेत मोसे नैना मिलाई के, ठीक है। तो कव्वाली जो है उसकी व्याख्या मैं कर चुका हूँ। इसके अलावा गीत भी इनके संकलित हैं, जैसे कि काहे को ब्याही विदेश रे, लखी सखी बाबुल मो मोरे, ठीक है। इसके अलावा इनके जो कुछ दोहे आपके पाठ्यक्रम में संकलित है, तो पहला दोहा ही आपको व्याख्या में संकलित किया गया है, यही वाला दोहा जो इन्होंने अपने गुरु की मृत्यु पर लिखा था और उसके सात आठ साल बाद इनकी भी मृत्यु हो जाती है, मतलब छः सात महीने छः महीने में इनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चौदेश या सांझ भई चौदेश, ठीक है। अलग अलग स्थानों पर अलग अलग चीज़ें मिलती हैं। तो यह दोहा जो है इन्होंने निजामुद्दीन औलिया की जब मृत्यु हुई थी तब उन्होंने लिखा था। आपको बता दूं, खुसरो जो है अपने गुरु को अपनी प्रियतमा समझते हैं, यानी अपनी प्रेमिका के रूप में मानते थे। जितना कोई व्यक्ति अपनी प्रेमिका से प्रेम करता है उतना गुरु जी को प्रेम करते थे अमीर खुसरो। और आपको बता दूं, खुसरो जब इनकी मृत्यु हो जाती है तेरह सौ पच्चीस में, उसके छः महीने के बाद में ये खुद भी एक प्रकार से मृत्यु इनकी भी हो जाती है खुसरो जी की। और आपको बता दूं, खुसरो कहते हैं कि मेरा प्रिय यानी मेरी गोरी जो है अपने मुख पर चादर यानी कि कफन डाले हुई है। गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, मतलब केस का तात्पर्य यहाँ पर देखिए, गोरी अगर कोई सेज पर सोवेगी, सेज मतलब यहाँ पर एक प्रकार से जो टिकठी होती है उठाने वाली, और एक सेज होती है जब एक प्रकार से जब कोई भी सेज या डोली की सेज या एक प्रकार से घर की सेज, तो एक जब स्त्री आती है घर में तो एक सेज पर वो सोती है। तो इस प्रकार इस प्रकार से वो अपने मुखों पर अपना बाल हुए डाले हुए सो रही है, ऐसा लग रहा है। यहाँ पर मतलब एक प्रतीकात्मक शब्दावली में बात की जा रही है कि आ, मेरा प्रिय जो है या मेरी गोरी जो है अपने मुख पर चादर यानी कि कफन डाल करके सो गई है और उसके इस दुनिया से चले जाने के कारण क्या हो गया है, मेरे लिए रात हो गई है। चल खुसरो घर आपने साँझ भई चौदेश। खुसरो अपने आप को कहते हैं कि चारों तरफ अंधेरा हो गया है, अब मुझे रास्ता नहीं सुझाई दे रहा है कि मैं किधर जाऊं। वे अपने आप को संबोधित करते हुए कहते हैं कि ये खुसरो तू भी अपने घर चल, मतलब जहाँ से तू आया है वहीं वापस चल, मतलब इस संसार को इस संसार को त्याग करके तू अपने संसार की तरफ चल, यानी कि एक प्रकार से और अपने गुरु से फिर से वो रिश्ता बना ले जो रिश्ता छूट गया है। यानी चूँकि कुछ दिनों के लिए हम लोग इस पृथ्वी पर आए हैं और उसके बाद में हमको फिर वही परमात्मा में जाना है, तो कुल मिलाकर के ये बात बताई गई है। और आपको बता दूं कि गुरु के मुखमंडल से ही शिष्य का जीवन प्रकाशित होता है, पहली बात। दूसरी बात, सामान्य रूप से सोई नायिका के चित्रण के द्वारा अपने गुरु की मृत्यु का निरूपण यहाँ पर बड़े अच्छे तरीके से करते हैं, मार्मिक तरीके से करते हैं।
आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो ने किन विधाओं की रचना की है? तो अमीर खुसरो ने मसनबी शैली भी लिखी है, मसनबी शैली में दो सखुने भी लिखे हैं, गज़ल लिखी है, मुकरनी लिखी है, दोहे लिखे हैं, गीत लिखे हैं, पहेलियाँ भाई बहुत सारी लिखी हैं। कई सारी पहेलियों तो मैंने आपको बताई भी थी उसमें वीडियो में, ऑलरेडी मैंने कई सारी पहेलियाँ इनकी बताई हुई हैं अमीर खुसरो की आपके पाठ्यक्रम में जो संकलित हैं। कुछ चीज़ें संकलित हैं, कुछ चीज़ें नहीं संकलित हैं, ठीक है। तो उन चीज़ों को मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है। खुसरो को मिला करके बड़े ज़बरदस्त आदमी थे, हर क्षेत्र में इनको एक प्रकार से जो है मिला हुआ है, हर क्षेत्र में इनको ख्याति प्राप्त है। और जो है खास करके ये खड़ी बोली के एक प्रकार से शुरुआती दौर में खड़ी बोली को इन्होंने ही आगे बढ़ाया। आगे देखेंगे सोलहवां नंबर प्रश्न है, खुसरो ने कितने प्रकार की मसनबियाँ लिखी हैं? तो इसमें इन्होंने तीन प्रकार की मसनबियाँ लिखी, कौन कौन सी? एक तो रजमिया, एक इश्कमिया और एक सूफियाना। ये तीन टाइप की इन्होंने मसनबियाँ लिखी हुई हैं, ध्यान रखेंगे। सत्रह नंबर प्रश्न है, खालिक बारी किसकी रचना है? तो खालिक बारी जो है अमीर खुसरो की रचना है। खालिक बारी किस प्रकार की रचना है? तो खालिक बारी जो रचना है एक प्रकार का शब्दकोश है, इसमें छंदबद्ध ढंग से मुख्यतः हिंदी और फारसी शब्दों की पर्यायवाची दी गई है, ठीक है। तो हिंदी और फारसी शब्दों की पर्यायवाची दी गई है, एक प्रकार से डिक्शनरी है ये खालिक बारी, ठीक है, जिसमें हिंदी और फारसी के शब्द रखे गए हैं। आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। उन्नीस नंबर प्रश्न है, मुकरी या मुकरनी का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो किसी बात को कह करके मुकर जाना या बात बदल देना अथवा अपनी बात से इनकार कर देना ही मुकरी या फिर मुकरनी होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे खुसरो से रिलेटेड, बीसवां प्रश्न है, खुसरो को हिंदी रचनाओं की भाषा, मतलब हिंदी रचनाओं की भाषा खुसरो की क्या है? खड़ी बोली में रचना लिखते थे ये। आगे देखिए अगला प्रश्न है सूरदास से रिलेटेड। सूरदास जी की बात की जाए तो आप सभी को पता होगा सूरदास जी के बारे में। सूरदास जो है वो कृष्ण भक्ति शाखा से रिलेशन रखते हैं, ओके। और इसके अलावा सूरदास जी की अगर बात की जाए तो वो एक प्रकार से विट्ठलनाथ ने जो अष्टछाप के अष्टछाप का संग्रह किया था कृष्ण भक्ति कवियों को इकट्ठा करके, उसके प्रवर्तक थे। मतलब उसके अष्टछाप के प्रवर्तक तो विट्ठलनाथ थे, लेकिन उसके प्रमुख कवि जो है अष्टछाप के वो जो है यही थे, सूरदास जी थे। ये बात ध्यान रखिएगा, ओके। देखिए सूरदास जी का जन्म स्थान कहाँ पर है भाई? सूरदास जी का जन्म स्थान है सीही नामक ग्राम। आपको बता दूँ सूरदास जो हैं ये इनका जन्म जो हुआ था ये लगभग एक प्रकार से अगर बात की जाए तो इनका जन्म हुआ था, कुछ लोग बताते हैं कि मथुरा प्रांत का कोई गांव है रुनकता, उसी रुनकता नामक गांव में जन्म हुआ था। कोई व्यक्ति बताते हैं सीही नामक गांव में इनका जन्म हुआ था। कुछ लोग गोपाचल ग्वालियर का पुराना नाम जो है उसी को बताते हैं, वहाँ पर जन्म हुआ था। लेकिन डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने ग्वालियर का नाम गोपाल गोपालाचल सिद्ध करते हुए इसे ही सूरदास की जन्मभूमि बताया है। और साहित्य लहरी जो इनकी रचना है उसमें वंश जो है परिचय वाले पद में सूर्य के पिता का निवास स्थान गोपाचल माना गया है और कवि खास करके मियाँ सिंह एक हैं, उनके द्वारा रचित एक रचना है भक्ति विनोद। उस भक्ति विनोद में इनका जन्मस्थान सूरदास जी का मथुरा बताया गया है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। और इनका जन्म जो हुआ था खास करके वैशाख मास था, उस समय इनका जन्म हुआ था, शुक्ल पक्ष था, पंचमी तिथि थी और दिन मंगलवार था, उस दिन इनका जन्म होता है। डॉक्टर हरबंस लाल जो है सूरदास के जन्म के संदर्भ में ये बात बताते हैं, यानी संवत 1535 विक्रमी में इनका जन्म होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। कुछ लोग इनका जन्म आचार्य रामचंद्र शुक्ल 1540 विक्रमी इनका जन्म मानते हैं। अच्छा, 1540 विक्रमी में से अगर आप सत्तावन घटा देंगे तो आपका सन निकल आएगा। 1540 से अगर आप सत्तावन घटाएंगे तो कितना निकलेगा, दस में से सात गए, कितना बचेगा तीन, यहाँ हुए तेरह, तीन, तीन में से तेरह में से आठ गए, आठ पाँच तेरह, आठ बचेगा, यहाँ पर चौदह, चौदह सौ तिरासी निकलेगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। चौदह मतलब पंद्रह सौ पैंतीस से अगर आप घटाएंगे तो कितना निकलेगा, अब इसमें से आप पाँच और घटा दो, ठीक है, तो उतना निकलेगा। क्लियर। आगे देखिएगा अगला प्रश्न, सूर की काव्य शैली कैसी है? तो बताएं, सूर की काव्य शैली जो है गीतात्मक है और उसमें गेयता है, गे पद में सूरदास लिखते थे, जन्मांध थे, ठीक है। आगे देखिए तीसरा प्रश्न है, सूरदास के जाति के थे, तो सूरदास जो थे वो सारस्वत ब्राह्मण थे। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, सूर ने किन किन कृतियों की रचना करी है? देखिए सूर सागर की मुख्य रूप से रचना सबसे फेमस जो रचना है वो है सूर सागर। इसके अलावा साहित्य लहरी और सूर सारावली भी रचना ये सूरदास की, मुख्य रूप से तीन रचनाएं जो हैं सूरदास की हैं, जो कि एक प्रकार से प्रमाणिक है। कुछ सूर सागर तो प्रमाणिक हैं, बाकी रचनाएं भी कुछ प्रमाणिक हैं, कुछ में कुछ लोग इसमें थोड़ा सा टीका टिप्पणी जरूर करते हैं, लेकिन फिर भी ये तीन रचनाएं इनकी सर्वविदित हैं और सभी ने प्रमाणित करी हैं। अगला प्रश्न है, सूर की क्रीड़ा स्थली किसे कहा जाता है? तो ब्रजभूमि को सूरदास की क्रीड़ा स्थली कहा जाता है। अगला प्रश्न है छठा नंबर, सूर ने किस गुरु से दीक्षा ली थी? तो वल्लभाचार्य से दीक्षा ली थी। वल्लभाचार्य के पुत्र थे गोस्वामी विट्ठलनाथ, ठीक है, और विट्ठलनाथ के द्वारा अष्टछाप के कवियों का संग्रह किया था, किया गया था। उसमें चार कवि विट्ठलनाथ के शिष्य थे और चार कवि गोस्वामी वल्लभाचार्य के शिष्य थे और चार चार मिलकर के बने आठ कवि, और आठ कवि जो थे वो कृष्ण भक्ति शाखा से रिलेटेड थे, ठीक है, पुष्टि मार्ग शाखा से संबंधित थे, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे देखिएगा अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। अच्छा, पुष्टि मार्ग के शाखा के प्रवर्तक कौन थे? तो वल्लभाचार्य थे। पुष्टि मार्ग का जहाज किसको कहते हैं? तो सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज भी कहा जाता है। क्लियर। आगे देखिएगा सातवां प्रश्न है, सूर का काव्य मुख्यतया किस भाषा में है? बताएं। तो सूर का काव्य जो है वो ब्रज भाषा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे अगला प्रश्न है, सूरदास ने कहाँ पर दीक्षा ली थी? तो सूरदास ने गऊ घाट पर जाकर के दीक्षा ली थी। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, सूरदास में प्रकृति का प्रयोग किस रूप में हुआ है? तो सूर की दास की जो काव्य है, सूर का जो रचनाएं हैं, उनमें प्रकृति का प्रयोग जो हुआ, हुआ है वो उद्दीपन रूप में ज़्यादा हुआ है, ठीक है, किसमें? आलंबन रूप में कम हुआ है और उद्दीपन रूप में ज़्यादा हुआ है सूरदास की प्रकृति वर्णन, ठीक है। तो का प्रकृति वर्णन दो तरीके से होता है, एक होता है उद्दीपन रूप और एक होता है आलंबन रूप। क्लियर।
आगे देखिएगा, दसवां प्रश्न है, सूर सागर में मूलतः कितने पद थे? आ, तो उत्तर है कि सूर सागर में मूलतः सवा लाख पद है लगभग, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में प्रश्न कई बार आया हुआ है। अगला प्रश्न है, सूरदास के काव्य में किस रस की प्रधानता है? तो सूरदास के काव्य में वात्सल्य और श्रृंगार रस की प्रधानता है। क्लियर, ध्यान रखेंगे इन सभी बातों को। बारहवां प्रश्न है, सूरदास को काव्य के किस रस में अधिक सफलता मिली है? तो सूरदास को श्रृंगार और वात्सल्य रस के वर्णन में अधिक सफलता मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, तेरहवां नंबर प्रश्न है, वात्सल्य और भक्ति रसों का अस्थायी भाव क्या है? तो वात्सल्य जो है इसका अस्थायी भाव क्या है? उसका अस्थायी भाव वात्सल्य, वात्सल्य और श्रृंगार रसों का जो मतलब श्रृंगार तथा भक्ति रसों का अस्थायी भाव जो होता है वो रति होता है, ठीक है। रति जो है वात्सल्य का, श्रृंगार का और भक्ति, इन सभी का अस्थायी भाव जो है वो रति होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, आगे बढ़ा जाए तो इस प्रकार से आप लोगों ने जो है सूरदास जी के बारे में तमाम सारी बातें बताई। सूरदास जी वैसे तो जन्मांध थे और आपको बता दूं कि जन्मांध होते हुए भी इन्होंने ऐसे ऐसे जो है पदों को लिखा है कि अगर उन पदों को आप पढ़ेंगे तो एकदम से मज़ा आ जाएगा और इन पदों को पढ़ने के बाद में ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये जन्मांध थे। क्लियर, आगे बढ़िए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है गोस्वामी बाबा से। गोस्वामी बाबा की बात की है तो सभी लोग जानते होंगे गोस्वामी बाबा के बारे में, तुलसीदास जी महाराज के बारे में। आपको बता दूँ कि तुलसीदास जी महाराज जो हैं वो एक प्रकार से रामचरितमानस जैसा विशाल महाकाव्य देते हैं हिंदी साहित्य को, जो कि अपने आप में अमूल्य निधि है, हिंदी साहित्य का एक खजाना है। और रामचरितमानस के एक एक दोहे, एक एक चौपाई हिंदी साहित्य के एक एक निधि हैं। जिस प्रकार से बिहारी लाल का एक बिहारी लाल तो के 713 दोहे ही मात्र लिखे हैं, तो जिस बिहारी लाल के दोहे एक प्रकार से अभी बिहारी लाल के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन सभी सूर्य सूर्य तुलसी शशि उड्डगन केशवदास अब के कभी खद्योत सम जहाँ तहाँ करत प्रकाश, मतलब सूरदास का स्थान जहाँ पर सूर्य के समान है भक्ति काल में या हिंदी साहित्य में, वहीं पर तुलसीदास का स्थान चंद्रमा के समान है, वहीं पर उड्डगन केशवदास यानी केशवदास का स्थान जो है नक्षत्रों की भांति है यानी कि तारा की भांति है, और वहीं पर आज के कवि जो हैं वो खद्योत सम है यानी जुगनू के समान है, जो इधर उधर प्रकाश करते हैं, जलते बुझते रहते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो गोस्वामी बाबा का जन्म हुआ था राजापुर नामक ग्राम में, ठीक है। तुलसीदास बाबा का जन्म कहाँ पर हुआ था भैया? राजापुर नामक गाँव में हुआ था, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। राजापुर नामक गाँव कहाँ पड़ता है? तो गोंडा में पड़ता है राजापुर नामक गाँव, ये बात ध्यान रखिएगा। ओके, पंद्रह सौ चौवन विक्रमी में इनका जन्म होता है और बहुत सारे समीक्षक यही स्वीकार भी करते हैं। कुछ लोग बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में बताते हैं, कुछ लोग इनका जन्म एटा जिले का जो सोरो नामक स्थान है वो बताते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ लोग जो है उनका जन्म और गोस्वामी जी का जन्म कुछ लोग तो गोंडा में एक प्रकार से गोंडा जिला में, गोंडा जिस ज़िले से मैं हूँ वहाँ पर एक पसका नामक स्टेट है, पसका नामक स्थान है, वहीं पर एक राजापुर नामक गाँव है, उसी राजापुर नामक गाँव में हुआ था। सूकर क्षेत्र गोंडा जिला जो है वो सरयू नदी के किनारे एक पवित्र तीर्थ स्थान है, जहाँ आप देखते हैं आसपास के कई जिलों के लोग स्नान करने के लिए आते हैं सरयू नदी, और यहाँ पर मेला भी लगता है सरयू नदी में, अयोध्या बगल में है सरयू नदी के, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। और अब तो राम मंदिर भी बनना है, तो वहाँ पर एक प्रकार से आप देखते हैं यही स्थान है जहाँ पर गोस्वामी बाबा का जन्म हुआ था। गोस्वामी जी के बचपन का नाम राम बोला था, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। आत्मा राम दुबे इनके पिताजी का नाम, माता जी का नाम हुलसी था, ओके, ये बात ध्यान रखिएगा, ओके। अच्छा, रहीम दास और ये बड़े मित्र थे। गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए, ये रहीम दास ने कहा था। तुलसी और रहीम में मित्रता थी, इसीलिए आप देखते हैं रहीम की भाषा ब्रज है और तुलसी की भाषा अवधी थी। तो तुलसीदास जी ने एक प्रकार से ब्रज में भी लिखा और अवधी में लिखा, चूँकि रहीम दास के रिक्वेस्ट पर लिखा था। रहीम दास ने कहा था कि प्रभु थोड़ा सा इसमें भी लिख दीजिए, ब्रज भाषा में लिखिए, ब्रज भाषा में भी लिख दीजिए, तो उन्होंने लिखा था ब्रज भाषा में, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो इनका बचपन का जो एक प्रकार से जीवन था बड़ा सं, जो है संकटग्रस्त हुआ करता था बाबा बाबा गोस्वामी का, ठीक है। चलिए जानते हैं अगला प्रश्न जो बनता है क्या बनता है भाई। देखिए तुलसीदास जी के माता पिता का नाम क्या था, तो इनके माता पिता का नाम, माता जी का नाम हुलसी था, पिताजी का नाम आत्माराम दुबे था। अगला क्वेश्चन है तुलसीदास जी की पत्नी का क्या नाम था। तुलसीदास जी की पत्नी का नाम था रत्नावली। इन्हीं रत्नावली ने एक प्रकार से तुलसीदास का एक प्रकार से जो काव्य प्रेरणा का जो माध्यम बनी वो रत्नावली ही बनी। रत्नावली ने ही इनको कहा कि हाड़ मांस मिली बना शरीरा, मतलब एक प्रकार से उन्होंने कहा कि हाड़ मांस से मिल करके हमारा शरीर बना है, तामे ऐसी प्रीति, तामे इस प्रकार से अगर आप ऐसी प्रीति कर रहे हो, अगर यही प्रेम आप भगवान से करते, प्रभु से करते तो आपको मोक्ष मिल जाता। इस प्रकार से रत्नावली बोलती है, आधी रात में चले जाते हैं उनके घर, ठीक है, बिना बताए चली जाती है रत्नावली अपने मायके, तो ये चले जाते हैं रात में, आते हैं भिक्षा उक्षा मांग करके। तो गोस्वामी तुलसीदास ने किस गुरु से दीक्षा ली थी, तो गुरु नरिहर दास से गोस्वामी जी ने दीक्षा ली थी और बचपन में ही एक प्रकार से इनसे दीक्षा ले लेते हैं वो, ये बात ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है तुलसी के काव्य की भाषा कैसी थी, तो तुलसीदास के काव्य की भाषा संस्कृतनिष्ठ है, शुद्ध कोमल है, ब्रज और अवधि दोनों भाषा का प्रयोग करते हैं और दोनों में संस्कृतनिष्ठ भाषा का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है गोस्वामी जी के प्रमाणिक ग्रंथों की संख्या कितनी है, तो गोस्वामी जी के बारह ग्रंथ प्रमाणिक हैं, ओके। कितने ग्रंथ प्रमाणिक हैं भाई गोस्वामी जी के? गोस्वामी जी के बारह ग्रंथ जो हैं वो प्रमाणिक हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। उसमें रामचरितमानस जो है सबसे महत्वपूर्ण रचना है, ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। अच्छा, तुलसीदास जो रचनाएं लिखते हैं वो स्वांता सुखाय के लिए लिखते हैं, ठीक है। कहते हैं कीरत भनित भूति भल सोई, सुरसर सम सब कर हित होई, ऐसी रचनाएं होनी चाहिए जो नदियों की भांति सभी का उद्धार करे। उस प्रकार से कविता का भाव जो होता है, कविता का उद्देश्य उद्धार करना होता है। ये कहते हैं राम से बड़ो है कौन, कौन मोह से छोटो, राम सो खरो है कौन, कौन मोह सो खोटो। वो कहते हैं कि तू दयालु दीन हो, तू दानी हो भिखारी, हो प्रसिद्ध पात की तू पपा, तू पाप पुंजहारी। इस प्रकार से अपने आप को समर्पण कर देते। एक भरोसो एक बल एक आस विश्वास, एक राम घनश्याम ही चातक तुलसीदास, ठीक है। ये रामचरितमानस और इसके बारे में वो कहते हैं। कुल मिलाकर के आपके पाठ्यक्रम में अयोध्या कांड का दोहा संख्या अट्ठाईस से लेकर के दोहा संख्या इकतालीस तक आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। गीता प्रेस गोरखपुर के द्वारा जो रामायण श्री रामचरितमानस का प्रकाशन हुआ है उसी से एक प्रकार से दोहा संख्या अट्ठाईस से लेकर के इकतालीस तक संकलित है। पूरा व्याख्या मैंने बता रखी है।
आगे देखिएगा अगला प्रश्न, तुलसीदास के पांच रचनाओं के नाम लिखें। रामचरितमानस, विनय पात्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली, रामलला नचहूँ, ये तमाम प्रकार की रचनाएं इन्हीं की हैं। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, गोस्वामी जी की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? तो गोस्वामी जी की मृत्यु जो हुई थी वो अस्सी गंगा के तीर हुई थी, यानी अस्सी घाट पर हुई थी, ठीक है। अस्सी घाट वाराणसी में पड़ता है। ऑप्शन नंबर मतलब ऑप्शन क्या आप जो भी पूछा जाएगा तो आप आसानी से बता पाएंगे, सारी चीज़ें आपके दिमाग में वैसे घुस जा रही हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, तुलसीदास जी की मृत्यु कब हुई थी भाई? 1680 विक्रमी में हुई थी। विक्रम संवत से अगर आप सत्तावन लेस करेंगे तब आपका निकलेगा एग्जैक्ट सन, ठीक है। तो इसमें से दस, सात, दस में से सात गए बचा तीन, यहाँ बचा छः, मतलब यहाँ बचा सात, सात पाँच से पाँच गए कितना बचेगा, सात में से पाँच गए दो, ठीक है। और यहाँ पर आ गया आपका सोलह का सोलह, सोलह सौ तेईस ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी गोस्वामी बाबा की। अगला क्वेश्चन आप देखें, दसवां नंबर प्रश्न है, तुलसीदास को और किस नाम से जाना जाता है? तुलसीदास जी को इनके बचपन का नाम राम बोला था तो उसी के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसीदास जी किसके भक्त थे? तो ये भगवान श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम के भक्त थे, ठीक है। तुलसीदास के राम में जो मर्यादा है वो अन्य किसी राम में नहीं आपको मिलेगी, चाहे कबीर के राम हो, चाहे वो जो है केशवदास के राम की बात करें, चाहे आपको कंबन रामायण की बात करें, चाहे वाल्मीकि के राम की बात की जाए, जो मर्यादा और जो मर्यादा पुरुषोत्तम का भाव और जो उनका विराट स्वरूप भगवान श्री रामचंद्र का जो गोस्वामी बाबा प्रस्तुत करते हैं वो शायद अन्य कभी नहीं कर पाए, ठीक है। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, वैराग्य संदीपिनी किसकी रचना है? तो तुलसीदास जी की ही रचना है। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस के रचयिता कौन है? तो गोस्वामी बाबा तुलसीदास जी हैं। अगला क्वेश्चन है, बरवै रामायण के रचयिता कौन है? तो गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। तुलसीदास किस काव्यधारा के सर्वोच्च कवि हैं? तुलसीदास जो है वो राम भक्ति शाखा के सर्वोच्च कवि हैं। ये सब बातें ध्यान रखिएगा, परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है इन प्रश्नों मतलब कवियों से। आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, कबीरदास आ चुके हैं। कौन? कबीरदास जी महाराज। कबीरदास जी की अगर बात की जाए तो बहुत ही विद्वान आदमी थे, ठीक है, और ये संत परंपरा से रिलेशन रखते हैं कबीरदास। कबीरदास जो है वो जो कहना होता है वो कहते हैं, चाहे मुसलमानों की बुराई करनी, मतलब मुसलमानों में जो बुराइयां हैं उनके धर्म में उसके बारे में हो, चाहे हिंदू धर्म में जो बुराइयां थी उनके बारे में हो, एक प्रकार से कबीर जो मन में आता था बोलते थे, जो उनको अच्छा लगता था वो लिखते थे। मतलब इनको एक प्रकार से किसी प्रकार का कोई भय नहीं होता था कि भाई हमको बाद में क्या कहेंगे, कुछ होगा या होगा दुनिया भर का, वो इनका कोई मतलब नहीं था। जो मन में आता था वो बोलते थे। जिस प्रकार की आलोचना कबीर ने की है वैसा शायद पूरे संसार में किसी ने नहीं किया होगा। मतलब आलोचना करने में उस समय के आप सोच ले सब सकते हैं, उस समय के आलोचक मान सकते हो आप। इनके धर्म वर्म में जितनी भी रूढ़ियाँ, रीति रिवाज, तमाम प्रकार जितनी भी परंपराएं थीं जो एक प्रकार से मतलब तर्कसंगत नहीं थी, उन सभी पर कर, कर, मतलब करारा प्रहार भी करते हैं। कुछ चीज़ों पर नकारात्मक, मतलब कि कुछ चीज़ों पर प्रहार करते तो ठीक लगता है, लेकिन कुछ चीज़ों पर उनका प्रभाव कहीं ना कहीं पे लगता है कि ये केवल इसीलिए लिखते थे कि भाई प्रहार ही करना है लोगों पर, लोगों को एक प्रकार से। अब देखिए इनसे मुसलमान भी चिढ़े रहते हैं, इनसे कुछ हिंदू धर्म के लोग भी चिढ़े रहते हैं कबीरदास से। कबीरदास की अगर बात की है तो इनकी जो है वाणियों का संग्रह है बीजक, चूँकि कबीर पढ़े लिखे नहीं थे तो इनकी संग्रह है वाणियों का, बीजक नाम से प्रसिद्ध है। तीन भागों में बटा हुआ है बीजक, साखी, शब्द, रमैनी, ये बात ध्यान रखिएगा। और आपको बता दूं कबीर की अगर बात करें तो कबीर किस ब्रह्म के उपासक थे? तो निर्गुण ब्रह्म के उपासक थे, निर्गुण काव्य धारा से रिलेटेड है। अगला प्रश्न आप देखें, दूसरा नंबर प्रश्न है, कबीर की भाषा का रूप क्या था? सधुक्कड़ी था। सधुक्कड़ी मतलब साधुओं के बीच में जाते थे, तो अलग-अलग साधुओं के बीच में गए तो उन्हीं साधुओं के मुख से जो चीज़ें सुनी जानी वही एक प्रकार से अपने लोगों को बताते थे, या काव्य कथा जो सुनते थे वही बताते थे, चूँकि पढ़े लिखे नहीं थे कबीर, ठीक है। और इनमें कवित्व का भाव कोई नहीं, मतलब कि सबसे पहले कबीर दास जो है वो एक संत हैं, ठीक है, बाद में वो एक कवि होते हैं। कवि के विचारों या कवि के जो अगर मापदंडों पर अगर इनको देखेंगे तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये, लेकिन अगर संत के मापदंडों पर देखेंगे तो सर्वश्रेष्ठ संत के रूप में आप इनको मान सकते हैं कबीरदास को, ठीक है। तो कबीरदास की भाषा जो है सधुक्कड़ी है, कई सारे साधुओं के स्थान पर जाते थे, संत के लोगों के शरण में रहते थे, रामानंद इनके जो है गुरु थे, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखेंगे। तो ये निर्गुण राम की उपासना करते हैं। और इसके अलावा कबीर की अगर बात की जाए तो कबीर की भाषा पंचमेल खिचड़ी भी है, उनकी भाषा में अवधी, ब्रज भाषा, राजस्थानी, पंजाबी, ठीक है, इन सभी जो है बोलियों के भी पुट आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, कबीरदास का रहस्यवाद किस प्रकार का है? सो साधनात्मक रहस्यवाद की बात कबीरदास करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ऑब्जेक्टिव में कई बार आया हुआ है। अगला प्रश्न चौथा नंबर, कबीर ने किन कुरीतियों का विरोध किया था? तो कबीर ने मूर्ति पूजा का विरोध किया था, इसके अलावा हिंदू वर्ण व्यवस्था का विरोध किया था और तिलक का विरोध किया था। छा मतलब कि एक प्रकार से उन्होंने एक प्रकार से इस्लाम धर्म के जो बाह्य आडंबर थे उनका विरोध किया था। कबीरदास कहते हैं कि दिन भर रोजा रहत हैं, रात हनत हैं गाय, तो वो और एक और आगे कहते हैं कि क्या बहरा हुआ खुदा, ऐसे लास्ट में पंक्ति है जो मैं को एक बांधते हैं मुस्लिम लोग, जो है अजान होती है उसको लेकर के तर्क करते हैं। मतलब ऐसा तर्क अगर उस समय के ज़माने में कोई विदेशी व्यक्ति देता या कोई विदेशी स्थान पर इसे पोप वगैरह, मतलब जो चर्च के खिलाफ अगर कोई व्यक्ति ऐसा जो है चीज़ें बोलता तो शायद वो जिंदा ना बचता। मतलब ये बहुत सारे विद्वानों ने भी बताया कि कबीरदास जिस प्रकार से हिंदुस्तान में इतना आ, इतनी कड़ी तरीके से आलोचनाएं कर रहे थे, बुराइयां कर रहे थे, बुराई बुराइयां नहीं, या एकदम से फटकार लगा रहे थे लोगों को। चाहे हिंदू धर्म की बात की जाए कि पाहन पूजे हर मिले तो मैं पूजूँ पहाड़, ताते तो चकिया भली पीस खाए संसार, वो मूर्ति पूजा का खंडन करते हैं, विरोध करते हैं, खूब ज़बरदस्त विरोध करते हैं। वो मुसलमानों के रोज़ा रहने पर विरोध करते हैं कि अगर ऐसा रोज़ा रहने का क्या फ़ायदा कि दिन भर आप जो है रोज़ा रहते हैं, भूखे रहते हो, रात में एक प्रकार से गऊ का मांस खाते हैं। तो इस प्रकार से बहुत ज़्यादा तंज कसते हैं कबीरदास, किसी से डरते नहीं, किसी से कुछ लेना देना तो रहता नहीं था कि भाई तुम नहीं दोगे तो उनको मिलेगा नहीं। तो इस प्रकार से वो सारी चीज़ें बोलते हैं। अच्छा, जो बातें यहाँ पर कबीरदास बोल रहे हैं मैं उन सभी बातों का समर्थन नहीं करता हूँ, ये बात ध्यान रखिएगा, नहीं तो आप लोग सोचो कि सर जी भी समर्थन कर रहे हैं हर एक बातों का। जो उन्होंने बोला है, जो उन्होंने बताया है, वो मैं आपको बता रहा हूँ, एज अ टीचर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। इसमें मेरी कोई विचारधारा नहीं है, किसी धर्म विशेष के बारे में टिप्पणी करना मेरी कोई राय नहीं है, मेरी कोई विचारधारा नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा, क्लियर। तो ये मत सोचिएगा कि जो है सर जी बोल रहे हैं कि इस प्रकार से धर्म के बारे में टिप्पणियाँ कर रहे हैं तो मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ। मैं सभी धर्मों का बाकायदा सम्मान करता हूँ, सभी धर्मों की रिस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को।
आगे देखेंगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, फटाफट से देखिएगा। कबीर के जन्म स्थान का नाम बताइए। तो इनका जन्म हुआ था लहरतारा नामक स्थान पर हुआ था। लहरतारा नामक एक तालाब था, वहीं पर इनका जन्म हुआ था। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा, काशी में पड़ता है लहरतारा स्थान। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, कबीर ने साहब शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है? तो कबीर में जो साहेब शब्द होता है परमात्मा के लिए किया जाता है, ये बात ध्यान रखेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। कबीर दास जी कौन सा रूप सर्वाधिक प्रसिद्ध है कबीर का? तो समाज सुधारक रूप जो है इनका सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, आठवां नंबर, कबीर दास जी का पालन पोषण करने वाले माता पिता का क्या नाम था? तो इनके माता पिता का नाम था नीरू और नीमा, ये दो जुलाहे थे जिन्होंने इनका पालन पोषण किया था। अगला क्वेश्चन आप देखें, कबीरदास ने साखी को क्या कहा है? तो साखी को ज्ञान की आँख कहा है कबीरदास ने। साखी का मतलब क्या होता है? ज्ञान की आँख। ओके, अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, कबीर दास जी के गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम था रामानंद। कबीर दास ने माया को क्या कहा है? कबीर दास ने कहा कि महा, माया महाठगिन हम जानी, यानी कबीर ने माया को महाठगनी और डायन कहा है। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, कबीर दास जी की रचनाओं का संग्रह क्या है? तो उस उनकी रचनाओं का संग्रह है बीजक। बीजक के कितने भाग है? तीन भाग है, साखी, शब्द, रमैनी। कबीर ने आत्मा और परमात्मा के बीच कैसा संबंध स्वीकार किया है? तो पति पत्नी का संबंध जैसे होता है वैसे आत्मा और परमात्मा का संबंध होता है। चौदह चौदह नंबर प्रश्न है, साखी शब्द का क्या अर्थ है? साखी शब्द का अर्थ है साक्षी या गवाह। कबीर के, अच्छा, रमैनी शब्द का अर्थ होता है रामायण, ठीक है, और शब्द का मतलब होता है शब्द। कबीर के गेय पद किस नाम से जाने जाते हैं? तो शब्द के नाम से जाने जाते हैं। कबीर के पति रूप में किसका चित्रण करते हैं? तो कबीर पति रूप में परमात्मा का और पत्नी रूप में जीवात्मा का चित्रण करते हैं, ठीक है, यानी आत्मा पत्नी है और जो है पति कौन है? परमात्मा है। क्लियर। आगे देखिएगा, अगले प्रश्न, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, मलिक मोहम्मद जायसी से रिलेटेड। मलिक मोहम्मद जायसी के बारे में अगर बताएं तो जायसी के पिता का क्या नाम था भाई? तो जायसी के पिता का नाम था शेख ममरेज, ठीक है। आगे देखेंगे, अवधी भाषा के कवि हैं, अवधी भाषा में लिखते थे, पद्मावत जैसा महाग्रंथ लिखा जायसी ने, ठीक है, सूफी परंपरा से रिलेटेड है। ओके, निर्गुण प्रेमासरी शाखा के प्रवर्तक हैं। जायसी का जन्म स्थान कहाँ पर है भाई? तो रायबरेली जिले में इनका जन्म स्थान है, रायबरेली जिले में इनका जन्म हुआ था। जायस नगर मोर स्थान जायस नामक एक स्थान है, वहीं पर इनका जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, जायसी गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम था Syed Ashraf Jahangir. Okay, next question आप देखेंगे, पद्मावती का जन्म किस द्वीप में हुआ था? तो सिंघल द्वीप में हुआ था, सिंघल द्वीप आज का लंका। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, जायसी की प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं? तो जायसी की प्रमुख रचनाएं हैं पद्मावत, सबसे फेमस रचना, फिर अखरावट, उसके बाद में आखिरी कलाम। ये सब रचनाएं किसकी हैं? जायसी की हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जायसी की कब्र कहाँ पर स्थित है? तो जायसी की कब्र जो है अमेठी के राजा के वर्तमान निवास रामनगर से लगभग पौना मील दूर आप जब जाएंगे तो वहीं पर आपको इनका जो है कब्र मिलेगी इनकी, जायसी जी की। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, जायसी की रचनाएं किस भाषा में हैं? तो अवधी भाषा में है। जायसी की प्रमुख रचना कौन सी है? तो पद्मावत इनकी प्रमुख रचना है। पद्मावत जो है ठेठ अवधी में लिखी गई है। और आपको बता दूं कि ये मसनबी शैली में लिखी गई रचना है और इसमें दोहा और चौपाई में लिखी गई है। ओके, पद्मावत की नायिका का क्या नाम है? पद्मावती। नायक जो है वो रत्नसेन है और जायसी का पूरा नाम है मलिक मोहम्मद जायसी। पद्मावत की कथा वस्तु कितने खंडों में बटी हुई है? सत्तावन खंडों में बटी हुई है। अगर उपसंहार को या कंक्लूजन को अगर शामिल कर लेंगे तो अट्ठावन खंड हो जाते हैं इसमें, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। जायसी किस शाखा के कवि हैं भाई? तो प्रेमाश्रयी शाखा के कवि हैं, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार जायसी के बारे में कुछ बातें मैंने आपको बताई जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण थी आपकी परीक्षा की दृष्टि से। अगला प्रश्न केशवदास से रिलेटेड। केशवदास की अगर बात करें तो केशवदास के बारे में क्या चीज़ें हैं भाई? केशवदास जी का जन्म कब हुआ था और कहाँ पर हुआ था? तो केशव का जन्म हुआ था जो है किस स्थान पर हुआ था और कब हुआ था? केशव का जन्म हुआ था ओरछा नगर में, संवत 1612 विक्रमी में इनका जन्म हुआ था। संवत से अगर सत्तावन घटाएंगे तो सन निकल आएगा, ये बात ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न तीसरा नंबर, केशवदास की मतलब किस जाति के थे? तो केशवदास जो थे वो सानाढ्य ब्राह्मण हुआ करते थे, ठीक है, यानी ब्राह्मण जाति के थे। अगला प्रश्न है, मूल गोसाई चरित्र के अनुसार केशव किसके समकालीन थे? तो मूल गोसाई चरित्र के अनुसार केशव जो थे वो तुलसीदास के समकालीन थे। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, केशवदास को पैतृक संपत्ति के रूप में कौन सी भाषा प्राप्त थी? तो संस्कृत भाषा जो है इनको पैतृक संपत्ति के रूप में प्राप्त थी, जो कि इनके दादा परदादा पापा सभी लोग जो है पिताजी सभी लोग संस्कृत के ही विद्वान थे। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, केशवदास की प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं? रामचंद्रिका बड़ी फेमस रचना है। इसके अलावा वीर सिंह देवचरित इनकी और फेमस रचना है। कवि प्रिया, रसिक प्रिया, विज्ञान गीता, जहांगीर जस चंद्रिका, ये सब रचनाएं जो हैं केशवदास की हैं, जो कि बड़ी फेमस फेमस रचनाएं हैं, प्रसिद्ध हैं। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, हिंदी साहित्य में रीति परंपरा को जन्म देने वाले पहले कवि कौन हैं? तो हिंदी साहित्य में रीति परंपरा को जन्म देने वाले पहले जो कवि हैं वो हैं केशवदास, ठीक है। रीतिबद्ध काव्यधारा के प्रवर्तक है केशवदास। केशवदास को ही एक प्रकार से कुछ लोग जो है वो प्रवर्तक मानते हैं जो है रीतिकाल का, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़िए, केशवदास की मृत्यु किस समय हुई थी? तो इनकी मृत्यु हुई थी जो है कब हुई थी भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। संवत उन्नीस सौ चौहत्तर में इनकी मृत्यु हो जाती है। किसकी भाई? आ, किसकी मृत्यु? तो केशवदास की। ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। क्लियर। आगे बढ़ा जाए तो केशवदास के बारे में चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। केशवदास की अगर बात बारे में अगर और भी बात की जाए तो ये केशवदास जो है इनकी और भी रचनाएं हैं और ख़ास करके ये कहते हैं केशवदास की भाषा बोले न जान ही जिनके कुल के दास, भाषा कवि भे मंदमती तेह कुल केशवदास। तो कहीं ना कहीं पे आप देखिएगा केशवदास जो है वो देखिए इनकी मृत्यु उन्नीस सौ चौहत्तर, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, उन्नीस सौ चौहत्तर नहीं, इसको सोलह सौ चौहत्तर आप कर लीजिएगा, ठीक है। क्या करेंगे, सोलह सौ चौहत्तर में इनकी मृत्यु हुई थी विक्रमी में, ठीक है। आप देखेंगे पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में मतलब इनका जन्म होता है, पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में इनका जन्म होता है और सोलह सौ सत्रह ईस्वी में इनकी मृत्यु होती है। ध्यान से लिख लीजिएगा, सोलह सौ सत्रह ईस्वी, ठीक है। विक्रम की अगर बात की जाए तो सोलह सौ चौहत्तर विक्रमी कर लीजिएगा, सोलह सौ चौहत्तर विक्रमी मृत्यु होती है और जन्म कब होता है इनका, सोलह सौ बारह विक्रमी में इनका जन्म होता है। क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। तो आगे बढ़ा जाए देखिए 1612 में इनका जन्म होता है और मृत्यु कब होती है? इनकी मृत्यु यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, तो इसको पीडीएफ में जब आपको पास मिलेगी तो इसको आप सही कर लीजिएगा थोड़ा सा। 1674, ठीक है, 1674 विक्रमी, क्लियर। और अगर ईस्वी में इसको निकालेंगे तो 1600 कितना निकलेगा? 1617 ईस्वी निकलेगा, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है बिहारी लाल से रिलेटेड। बिहारी का जन्म कहाँ पर हुआ था भाई? तो ग्वालियर में बिहारी का जन्म हुआ था। पिताजी का क्या नाम था? केशव राय नाम था। बिहारी किस कुल के थे? तो ब्राह्मण कुल के थे। बिहारी की एकमात्र रचना कौन सी है? सतसई, बिहारी सतसई। बिहारी की युवावस्था कहाँ पर व्यतीत हुई थी? तो मथुरा में इनकी युवावस्था व्यतीत हुई थी, ये बात ध्यान रखिए। बिहारी की एकमात्र रचना है बिहारी सतसई। कितने दोहे हैं? 713 दोहे हैं, कोई कोई 720 या 21 बताते हैं। आगे देखेंगे, आगे अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखिएगा, प्रश्न बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। प्रश्न क्या है भाई कि बिहारी की भक्ति भावना किसके प्रति थी? तो ये भक्ति भावना इनकी थी भगवान श्री कृष्ण के प्रति। बिहारी की तुलना या बिहारी की रचना की तुलना किससे की जाती है? तो गागर में सागर भरने से की जाती है, क्योंकि बिहारी को गागर में सागर भरने वाला कवि कहा जाता है। बिहारी के संबंध में एक दोहा भी प्रचलित है कि सतसैया के दो हरे जव नावक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करें गंभीर। अगला प्रश्न है, बिहारी ने किस भाषा में रचना करी थी? तो ब्रज भाषा में रचना करी थी। कबीर और बिहारी किसके शिष्य थे? नरहरि दास के शिष्य थे। बिहारी का विवाह कहाँ पर हुआ था? तो बिहारी का विवाह मथुरा के ब्राह्मण परिवार में हुआ था। आगे देखिए अगला प्रश्न, डॉक्टर हरिवंश लाल शर्मा ने बिहारी के लिए क्या कहा है? तो बिहारी रीतिकाल के कालिदास हैं और उन्होंने कहा कि कालिदास की भांति बिहारी भी व्यंजित करते हैं, मतलब व्यंजित करते हैं, कहते नहीं हैं। तो डॉक्टर हरिवंश लाल शर्मा की अगर बात की जाए तो इन्होंने कालिदास को मतलब कालिदास कहा है रीतिकाल का, रीतिकाल का कालिदास बिहारी को कहा जाता है, ठीक है। किसने कहा? डॉक्टर हरिवंश लाल शर्मा ने कहा। अगला क्वेश्चन है बारहवां नंबर, बिहारी सतसई में किस रस की प्रधानता है? तो बिहारी सतसई में श्रृंगार रस की प्रधानता है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़े अगला प्रश्न की ओर। अच्छा, कठिन काव्य का प्रेत किसको कहते हैं? कठिन काव्य का प्रेत केशवदास को कहते हैं, ओके, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न घनानंद से रिलेटेड। घनानंद की बात की जाए तो घनानंद जो है इनका जन्म कब हुआ था? तो घनानंद का जन्म हुआ था सोलह सौ नवासी ईस्वी में, यानी संवत सत्रह सौ छियालीस विक्रमी आपका निकलेगा। आगे देखेंगे घनानंद का जन्म किस परिवार में हुआ था? तो कायस्थ परिवार में हुआ था इनका जन्म, दिल्ली के एक कायस्थ परिवार में इनका जन्म हुआ था। घनानंद जी अब तक कितनी रचनाएं उपलब्ध हो चुकी घनानंद जी की? अब तक तो चालीस रचनाएं हमारे पास उपलब्ध हो चुकी है, मतलब कि हिंदी साहित्य के पास। अगला क्वेश्चन है, घनानंद किस रस के कवि हैं? तो श्रृंगार रस के कवि हैं मूल रूप से घनानंद। घनानंद किस संप्रदाय में दीक्षा प्राप्त करते थे? तो घनानंद मतलब कि किस संप्रदाय में दीक्षा प्राप्त की थी? निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षा प्राप्त करी थी। जब सुजान ने इनको एक प्रकार सुजान के साथ नहीं जाती हैं मोहम्मद मतलब कि उनके दरबार से, तो एक प्रकार से ये सुजान के ऊपर भी तमाम सारी रचनाएं भी लिखते हैं। सुजान से बड़ा प्रेम करते थे घनानंद। सुजान एक नर्तकी थी जो कि राजदरबार में रहा करती थी। घनानंद के काव्य का मूल वर्ण विषय क्या है? तो मूल वर्ण विषय इनका है वियोग श्रृंगार, ठीक है। आगे देखेंगे, कविवर घनानंद की रचना किस भाषा में है? ब्रज भाषा में रचनाएं किया करते थे। घनानंद मुख्यतः श्रृंगार कवि थे, ये एक प्रकार से वियोग श्रृंगार के कवि थे। तो किस श्रृंगार के कवि थे भैया? वियोग श्रृंगार के। इनकी मृत्यु कब हो जाती घनानंद जी की? घनानंद जी की मृत्यु होती 1760 विक्रमी मतलब ईस्वी में, यानी 1817 विक्रमी संवत का पड़ेगा आपका, ठीक है। तो 1760 में मृत्यु होती है इनकी, ये बात ध्यान रखिएगा। किसकी? घनानंद जी की। घनानंद के जो है आपके पाठ्यक्रम में घनानंद से कई सारी पंक्तियाँ संकलित हैं, उनकी व्याख्या मैंने आपके समक्ष कर दी है, तो आप सभी लोग देख लीजिएगा उसको। इनकी कई सारी रचनाएं जैसे सुजान सागर, बिरह लीला, कोक सागर, ठीक है, रस केली बल्ली, कृपा कांड, ठीक है, सारी रचनाएं इन्हीं की ही हैं। और हिंदी साहित्य के रीतिकाल में मुक्त हृदय और स्वच्छंद प्रवाह धारा का जो किया वो घनानंद ने ही किया है। ओके, ये बात ध्यान रखिएगा। सुजान नामक बैसा से प्रेम करते थे और वो बाद में उनको एक प्रकार से उनके साथ जाने से मना कर देती है और फिर उसके बाद सुजान को लेकर के उनके विरह में बहुत सारी रचनाएं लिखते हैं ये ये हैं घनानंद। तो इस प्रकार से आज की वीडियो के माध्यम से मैंने घनानंद वगैरह के बारे में सारी चीज़ें आपको बता दी। अब जो अगली वीडियो आएगी उसमें आधुनिक कवियों के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। अब आधुनिक कवियों में जो हैं आपके जैसे कि भारतेंदु हरिश्चंद्र, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा और इसके अलावा अज्ञेय, मुक्तिबोध, नागार्जुन, धर्मवीर भारती और धूमिल, ये इतने जो है आपके पाठ्यक्रम में और कवि हैं जिनके बारे में एक दिन मैं और इसी प्रकार से कोई revision करवा दूंगा। तो आप सभी लोग चैनल को लाइक और वीडियो को एक प्रकार से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप लगातार इसी प्रकार से वीडियो देखते रहें। ओके, तो इस प्रकार से आप लोगों ने तमाम सारी वीडियोज़ को देखा। तो अगर आप सभी को इस, इसका पूरा पीडीएफ का पीडीएफ नोट चाहिए तो आपको coarse लेना पड़ेगा और coarse आपके लिए हिंदी का है, उसमें आपको तमाम सारी व्याख्याएं कविताओं की, जितनी कविताओं की व्याख्या है उन सभी की लगभग जो है साठ परसेंट व्याख्याएं उपलब्ध हो चुकी हैं। बाकी चालीस परसेंट व्याख्याएं जो हैं बची हुई हैं, उनकी व्याख्या मैं जल्द ही करवा दूंगा, तो वो भी आपको वीडियोस फॉर्म में मिलते रहेंगे। मतलब क्लास होगी तो बता दीजिएगा आपको भाई क्लास हो रही है। तो आप में से किसी को coarse लेना है तो इक्यानबे इकसठ तिरानबे साठ बासठ इसी पर आपको व्हाट्सअप करना है, ठीक है, कि सर जी हमको हिंदी साहित्य BA 1st Semester, semester का coarse चाहिए, फिर उसके बाद में उस पर आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। क्लियर? तो चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रखिए। गुड नाइट ऑल ऑफ you, बहुत बहुत धन्यवाद।